Hello guys, welcome back to my channel Trading Lens. तो चलिए कल के पांच स्टॉक के बारे में बात करते हैं जिस पे कल के दिन हम ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो फर्स्ट है हमारा BPCL। आप यहाँ पे देखेंगे तो इसने इस पॉइंट से रिजेक्शन लिया था यहाँ पे, और फिर इसने रिट्रेसमेंट करके फिर से इसको ब्रेकआउट किया है इस लेवल को, और ये एक रेजिस्टेंस लेवल आएगा जिसको ये दोबारा टेस्ट कर सकता है, और इसी कंटिन्यूएशन में ये निकल के इसके आसपास आ सकता है। तो हमें क्या करना है यहाँ पे, अगर ये 350 के ऊपर क्रॉस करेगा और कोई भी 15 मिनट की कैंडल इस पॉइंट के ऊपर क्लोज कर देगा तो हम उस पर एक वन रेशो टू की एक ट्रेड प्लान कर सकते हैं, और उसमें जो हमारा एसएल रहेगा वो सिर्फ 2 पॉइंट का एसएल रहेगा, और क्लोजिंग के बाद ही आपको ट्रेड लेनी है इसमें, अदरवाइज़ आपको इसको इग्नोर करना है, क्योंकि ये जितनी बड़ी कैंडल है ये दोबारा इसी तरीके की एक बड़ी कैंडल यहाँ पे फॉर्म कर सकता है, बट उसके लिए इसको फ्लैट ओपनिंग करके इस पॉइंट को ब्रेक करना पड़ेगा, तभी ये इसमें मोमेंटम आएगा, अदरवाइज़ ये साइडवेज होकर यहीं कहीं रह जाएगा, तो उस केस में आपको एक लॉस हो जाएगा। तो इसलिए आपको 350 के ऊपर क्लोजिंग मिलने के बाद ही ट्रेड करनी है उस पर, ओके। और 15 मिनट की कैंडल क्लोजिंग होनी चाहिए। नेक्स्ट है हमारा Tata Motors. तो Tata Motors को आप यहाँ पे देखेंगे तो इसने इस पॉइंट के आसपास आज सपोर्ट लिया और कंटिन्यू यहाँ से ये फॉल हुए जा रहा था, और आज इसने ग्रीन कैंडल बनाई है। तो हमें क्या करना है, आज जो इसका लास्ट स्विंग है 15 मिनट के टाइम फ्रेम में, अगर ये उसको ब्रेक करेगा तब हम इसके ऊपर एक बाइंग की पोजीशन बनाएंगे और छोटा ही हमारा उसमें टारगेट रहेगा। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो ये एक लेवल है हमारा जो ये लास्ट स्विंग है, ओके। अगर इसके ऊपर ये निकलता है तो हम इसको सेफ साइड लेके कंसिडर करते हैं, 416 के ऊपर हम एक ट्रेड लेंगे और 15 मिनट कैंडल क्लोजिंग के बाद ही लेनी है आपको, और उस पर जो हमारा फर्स्ट टारगेट आएगा ये आएगा उस पर, और सेकंड टारगेट आपको ये कंसिडर करना है, ओके, क्योंकि इसमें आपको कोई बड़ा टारगेट नहीं रखना, और इसके लिए आपका जो एसएल रहेगा वो सिर्फ 1.5 रुपीज़ का एसएल बनेगा इसमें। और नेक्स्ट है हमारा Grasim. तो Grasim में आप देखोगे तो यहाँ इस पॉइंट से ये रिजेक्शन ले रहा है बार बार, इसको ब्रेकआउट किया था बट सस्टेन नहीं कर रहा है, यहाँ पे होवर करे जा रहा है। तो यहाँ पे इसने आज की डेट में विक बनाई है, तो विक के ज़्यादा चांसेस क्या होते हैं, वो दोबारा रीटेस्ट होती है, okay, 90% of the time. तो हमें उसकी तरीके से प्लान करना है कि हम इस पर ट्रेड किस तरीके से लेंगे। तो आप 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखेंगे इसको, अगर ये इस पॉइंट को ब्रेक करता है गैप डाउन ओपन होके, तभी हमें इस पर ट्रेड लेनी है और 15 मिनट कैंडल क्लोजिंग का वेट करना है। यहाँ कहीं पे अगर क्लोज मिल जाती है तब हम उस पर ट्रेड लेंगे, और ये हमारा उस पर फिक्स टारगेट रहेगा और 6 टू 8 पॉइंट का हमारा उस पर एसएल आएगा, ओके। और हमें जो इस पर बाइंग की पोजीशन बनानी है, बाइंग की पोजीशन के लिए आपको क्या करना है, ये वाला जो स्विंग है जहाँ से इसने ऑलमोस्ट रिजेक्शन लिया था, तो ये दोनों स्विंग ऑलमोस्ट आसपास ही हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 1830 के ऊपर अगर कोई भी 15 मिनट या 30 मिनट की कैंडल अगर क्लोज होती है तो हम उस पर एक बाइंग की पोजीशन कंसिडर कर सकते हैं, और उसमें हमारा 8 पॉइंट का एसएल रहेगा और वन रेशो टू हमारा टारगेट रहेगा। बट कल इसके होने के बहुत ही कम चांसेस हैं, तो इसलिए आपको बाइंग की ट्रेड इसमें इग्नोर करनी है। सेलिंग के लिए आप रेडी रहिएगा, अगर ये गैप डाउन ओपन होकर ब्रेक करेगा तो हम उस पर सेलिंग की पोजीशन बना सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा SBI Card. तो SBI Card को डेली टाइम फ्रेम में आप यहाँ पे देखोगे तो इसने क्या किया है, इस पॉइंट के आसपास ये सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पे मे बी ये डब्लू फॉर्म कर सकता है इस तरीके से। तो हमें क्या करना है, इस पर बाइंग की ही ट्रेड प्लान करनी है, सेलिंग की कोई भी हम इस पर ट्रेड प्लान नहीं करेंगे। और बाइंग की ट्रेड के लिए आपको क्या करना है, ये वाला जो स्विंग है इसके ऊपर कोई भी फिफ्टी मिनट कैंडल क्लोजिंग का वेट करना है बस, और मॉर्निंग में। और अगर ये गैप डाउन खुल जाता है इस स्विंग के नीचे तब आपको इसको इग्नोर कर देना है। अगर ये ऊपर भी आ जाएगा, इसको ब्रेक भी कर देगा, तब भी आपको ट्रेड नहीं लेनी। और अगर ये इस स्विंग के ऊपर भी खुल जाता है तब भी आपको इसको इग्नोर करना है। हमें इस पर सिर्फ ट्रेड फ्लैट ओपनिंग में ही करनी है, वो भी फिफ्टी मिनट की कैंडल इस पॉइंट के ऊपर क्लोज मिलनी चाहिए तब, और उसमें हमारा फोर पॉइंट का असल बनेगा, वन रेशो टू हमारा उस पर टारगेट आएगा। नेक्स्ट है हमारा VEDL। तो VEDL में आप यहाँ पे देखोगे तो इसने भी विक बनाई है, ये देखिए यहाँ पे। तो हमें इस पर सेलिंग की पोजीशन बनानी है और बाइंग की पोजीशन भी हम इस पर कंसिडर कर सकते हैं, बट उसके लिए इसको इस लेवल के ऊपर ओपन होना पड़ेगा, जो कि ज़्यादा चांसेस नहीं है। तो इसलिए आपको बाइंग के सिनेरियो से इसको इग्नोर करना पड़ेगा। तो सेलिंग के लिए आपको क्या करना है, ये एक इसने रेंज बनाई हुई है, तो जब इस पॉइंट के नीचे गैप डाउन ओपन हो जाएगा तब तब भी आप सेलिंग की पोजीशन इस पर कंसिडर कर सकते हैं, या फिर अगर ये फ्लैट ओपनिंग करके इसके नीचे कोई भी फिफ्टीन मिनट की कैंडल अगर क्लोज करता है तो हम उस पर एक ट्रेड कर सकते हैं, और उसमें हमारा सिर्फ दो पॉइंट का असल बनेगा और वन रेशो टू हमारा उस पर टारगेट आएगा। और आप अगर लंबा टारगेट अचीव करना चाहते हैं तो यही आपका उसमें मैक्सिमम टारगेट आएगा, जो कि एक राउंड नंबर आता है थ्री हंड्रेड के आसपास। ओके, और दो पॉइंट का ही उसमें असल रहेगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल Trading Lens को ऐसी और भी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.